नमस्कार दोस्तो आज आयट के कलास में हम आप लोगों के लिए शेप बनाए हैं और आप लोग इस चित्र को देखकर आप अपने कापी में बनाएए कि आप कितना बढ़िया बना पा रहे हैं और कामेंट कीजिए कि ये मेरा शेप अच्छा बना है या नहीं हुआ कामेंट में जरूर लिखें और हमको बताएं अगर कहिए इसमें त्रूटी है या कोई दिक्कत समस्या आए तो जरू कामेंट में लिखें कि ऐसे नहीं यह ऐसे होना चाहिए और हम उम्मिद करते हैं कि आप भी इस सेब को देखकर बनाने का पर्यास करेंगे और सेखेंगे और हाई स्कूल वाले बच्चे बिसेश ध्यान दें क्योंकि यूपी वोर्ड में 15-20 नंबर तक पूछे जाते हैं जैसे महेंगो हुआ यूपल हुआ यह आने का ज्यादा तर संभावना होता है तो विसेश ध्यान दें और इसको बनाने का पर्यास करेंगे सिखें देखने में तो बड़ा इजी लग रहा है दोस्तों पर इसको जब आप बनाओगे न तो वाकिव में लगभग आप दो चार बार जरूर इसको रेजर करकर के बनाएंगे जरूर दो तीन बार इसको मिटा लेंगे फिर बनाएंगे क्योंकि देखने में जितना एजी और आसान लग रहा है बनाने में इतना एजी और आसान नहीं है क्योंकि दो चार पांच बार आप भी इसको पर्यास करेंगे तभी बना सकते हैं हाँ हो सकता है कि आप एक ही बार में बना ले वो आपके उपर निर्भर है कि आपका आर्ट कितना अच्छा है कितना आपका हाथ सेट है बनाने में और इसे लगभग दो चार बार आप भी मिटा लेंगे तभी बना पाएंगे क्योंकि हमने इसको तीन बार में पर्यास किया है तब ये जाके हमारा कम्पलीट हुआ है